परिचय बच्चों, हम सभी प्रिथवी को नीले ग्रह के रूप में जानते हैं, क्यूंकि प्रिथवी की सतह पर परियाप्त मात्रा में जल है। वास्तों में प्रिथवी की सतह का सत्तर प्रतिशत भाग जल से ढखा है। हालाकी गर्मियों में हर कोई जल की कमी की बात करता है। आश्चरे जनक है न? इससे भी ज्यादा आश्चरे जनक है कि कुछी महीनों बाद मानसून के दौरान हम बाढ़ के बारे में बात करते हैं। इस बाठ में हम प्रित्वी पर सूखा और बाढ़ के प्रभावों के बार इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। भारी वर्षा के प्रभाव को जानना, लंबे समय तक वर्षा ना होने के परिणाम का वर्णन करना, वर्षा जल संचयन के बारे में बताना, वर्षा जल संचयन के विभिन तरेके बताना, वर्षा का जल क कि आपको कभी आश्चरे हुआ है कि वर्षा का जल प्रित्वी पर पहुँचने के बाद कहा जाता है। अश्वतों से धाराओं और नदियों के रूप में नीचे बहता है। अतहा आकाश से प्राप्त ज्यादा तरजल आखिरकार कभी न कभी महासागर में मिलता ही है। भौम जल समस्त वर्षा जल प्रवाहित होकर नदियों में और अंतता महासागर में नहीं जाता। इसका कुछ भाग मृदा द्वारा अफशोशित कर लिया जाता है। इस जल को भौम जल कहते हैं। भौम जल बहुत से जीलों और कूओं के जल का स्रोथ है। हैंड पंप और ट्यूब वैल उपभोग के लिए इसी स्रोथ से जल उपलब्द कराते हैं। हालकि भौम जल के अत्यधिक उपभोग के कारण यह कम होता जा रहा है। परिणाम सवरूप भौम जल प्राप्त करने के लिए हमें गहरी से गहरी खुदाई करने परती है। उन क्षेत्रों में जहां वनस्पतियां बहुत कम होती हैं या बिलकुल नहीं होती, वहां की उपरी मिठी भुरबुरी होती है और वर्षा जल के साथ आसानी से बह जाती है। ऐसे क्षेत्र पत्थरों से ठक जाते हैं। परिणाम सवरूप धरातल में वर्षा जल का निस्सयंदन कम होता है। यह भौम जलिस्तर में कमी का कारण भी बनता है। आत्म मूलियांकन। छात्रों दिये गए विकल्पों में से सही उत्तर चुने। जब भारी वर्षा होती है तब क्या होता है। हमारे देश में अधिकतर वर्षा जून, जुलाई और अगस्त के महीने में होती है। यह हमें गर्म और उमजभरी गर्मी से रहत देती है। बहुत सी फसलों की बुआई मानसून पर निरभर होती है। लेकिन क्या होता है जब बहुत भारी बारिश होती है। अतिधिक वर्षा की कारण तालाबूं, झीलूं और नदियों के जलिस्तर में वृद्धी हो जाती है। जिससे इन में जल उमणने लगता है। इन जलाशयों में जल का उसकी सामानी सीमा से अधिक प्रवाह को बार कहते हैं। बार फसलों को हानी पहुँचाती है। और लो बर्श की विशिष्टा है। बहुत लंबे समय तक वर्षा के ना होने से सूखा पड़ता है। क्या आपने ध्यान दिया है कि यदि लंबे समय तक वर्षा ना हो तो क्या होता है। जब लंबे समय तक वर्षा नहीं होती, तम्रिदा नियमित रूप से वाश्पी करण और प्रस्वेदन के माध्यम से जल खोती है। तालाब और कुओं का जलिस्तर घड़ जाता है और कुछ जलाशे सूख जाते हैं। भौम जल भी कम हो जाता है। लंबे समय तक जल की कम आपूर्ती के कारण सूखा पड़ता है। जल का बुद्धी मत्ता पूर्वक उप्योग करना चाहिए। जल को केवल प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त किया जा सकता है। पृत्वी पर उपलप्त जल का एक बहुत छोटा सा भाग पादपों, जीवों और मनुश्यों के उप्योग के योग्य है। विश्व की बढ़ती हुई जनसंख्या के अनुसार योग के जल की मांग बढ़ती जा रही है। आने वाले वर्षों में इसके अभाव के बढ़ने की संभावना है। इसलिए हम लोगों को पृत्वी के जिम्मेदार निवासी होने के नाते जल संचयन अवश्य करना चाहि वर्षा जल संचयन यदि हमारी छतों, सडकों और पैदल पथों पर गिरे वर्षा जल को गड़ों में गिरने देने के बजाए उसे एकत्रित और जमा कर लेते हैं तो हम जल का बहुत बड़ा भंडार बना सकते हैं। वभिन कारियों में उपियोग के लिए पाइप से स्टोर् टैufficient में जमा करना चाहिए। इसके अत्रिक्त वर्षा जल को एक टैंक में एकत्रित करने के बजाए पाइप से इसे जमीन में खोदे गए एक गढ़े में एकत्रित कर सकते हैं। इस तरह वर्षा जल मृता में पुनर भरन के लिए रिश जाता है और भौम जल इस तर फिर से बढ़ जाता है। वर्षा जल संचयन की एक अन्य तक्निक ये है जिसमें धर्ती पर बहने वाले पानी को भौम जल के पुनर भरन के लिए उप्योग किया जाता है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। अत्यधिक वर्षा के कारण बाहर आती है और एक समय तक वर्षा के अभाव के कारण सूखा पड़ता है। धर्षा जल को एकत्रित करना और जमा करके रखना वर्षा जल संजयन कहा जाता है।